कोशन नमबर 14 करते हैं एक सी लिमिटेड है इनके पास ब्लोक है एक जिस पर यह 15% के हिसाब से लगाते हैं डेप्रीशेशन और इसकी WDV साल के शुरू में है 40 लैक इन्होंने एक और मशीन खरीदी है 14,40,000 की 1st नेवेंबर को 180 पेस से कम हो गया तो 50% डेप्रीशेशन लग कर दिया तो डेप्रीशेशन लग जाएगा इनका अमल्गमेशन हुआ है दी लिमिटेड से 1st जैन्वरी को तो 1st जैन्वरी से इनको डी लिमिटेड को मिलेगा डेप्रीशेशन और 1st जैन्वरी से पहले एक्स लिमिटेड को मिलेगा हमें बताना है कितना एक्स और कितना को मिलेगा सबसे पहले तो हम लिखते हैं ओपनिंग डब्लू डीवी 40 लेक प्लस कॉस्ट ऑफ एक्कुजिशिशन अक्वार डूरिन दे यर कॉस्ट ऑफ एक्कुजिशिशन ऑफ असेट अक्वार डूरिन दे यर रिलेटिट टू दिस ब्लॉक और यह है 14,40,000 हमारे पास आ गया 54,40,000 इसमें से लेस करते हैं फुल वेली ओफ कंसिटेशन ऑफ एक्वार डिसकार्डेड यह सब लेस कर देते हैं जो भी असेट बेची है तो बेची कुछ भी नहीं है तो हमारे पास 54,40,000 आ गया इसके उपर डेप्रीशेशन लगाना है लेकिन जो हमारी 14,40,000 की असेट है इसके उपर 15% 50% लगेगा हाफ एर का और जो बची वी असेट है 40 लेक इसके उपर पूरा का पूरा 15% लगेगा तो 14,40,000 इंटो 7,5% कर दिया मैंने 1,000 लेक 8,000 तो यह आ गया और 40 लेक पर 15% 6 लेक यह आ गया ठीक है अब इसके उपर जो डेप्रीशेशन आया है इस डेप्रीशेशन को अब हमें डिवाइड करना है एक्स लिमिटेड और टी लिमिटेड में ठीक है अब जो डेप्रिशेशन होता है वो डिवाइड होता है दोनों कमपनी में नंबर ओव डेस के हिसाब से कितना कितना यूज किया तो सबसे पहले हम पता लगाते हैं कि फर्स्ट जैन्वरी के से कितने दिन होगा डिलिमिटेड में अमिल कमेशन होगा तो जैन्वरी के थाटीवन पेब के ट्वनटी येट और मार्च के थाटीवन अब अगर हमारा लीप एडर है तो 91 डेस हो जाएंगे और नॉर्मल येडर तो 90 डेज है नॉर्मल येर में अगर आपका येर लीप येर होगा क्योंकि मैं तो एक जनरल बता रहा हूँ ये किसी पर्टिक्लर येर के साथ से नहीं बता रहा हूँ और इसमें जो हमारे पास ये दो असेट्स है तो ये जो फर्स्ट डे से है उसमें तो हमारे 365 डेज में से 275 डेज ये ये फर्स्ट जैनरी से लेकर 31 मार्स तक है ठीक है 90 डेज अब यहाँ पर हमारे पास जो ओरिजनल मशीन है उस पर तो पूरा साल है तो फर्स्ट एपिरिल से शुरू हो जाएगा लेकिन जो हमने फर्स्ट निवेंबर को खड़ी दी है तो यहाँ पर निवेंब और दिसंबर के हमारे डेज आएंगे फर्टी प्लस फर्टी वन यहाँ सिक्स्टी वन डेज आएंगे तो अब इस हिसाफ से हमारा जो है डिस्टिब्यूट हो जाएगा डेप्रिशेशन तो एक्स में सबसे पहले हम बात करते हैं वन लैक एट थाउजन को डिवाइड करते हैं एक्स और डी में तो वन लैक एट थाउजन इन्टो सिक्स्टी वन डिवाइड बाई सिक्स्टी वन प्लस नैंटी वन लैक एट थाउजन इन्टो नैंटी डिवाइड बाई सिस्टी वन प्लस नैंटी तो ये काम हमने करा वन लैक एट थाउजन के डेप्रिशेशन का और सिक्स लैक के डेप्रिशेशन को हम डिस्टि और 90 के रेशो में यह आ जाएगा 6 lakh इन्टू 275 डिवाइड वे 365 यह आ जाएगा 90 upon 365 तो यह amount कि दिनी आ गई चेक कर ले है 1 lakh 8000 को डिवाइड करना है हमने 61 के रेशो में यह आ रहा 43 629 64 371 6 lakh को डिवाइड करते है 275 45255 और 147 945 तो एक्स के हिस्से में तोटल डेप्रिशेशन आएगा 43 629 प्लस 4525 और दी के हिस्से में आएगा 64 371 प्लस 147 945 तो टोटल मिला कर तोटल मिले तोटल रेट तोटल टोटल चेक कर लेता हूं seven like eight thousand ठीक है तो उमीद है आपको पता चल गया होगा कैसे इस question को solve करना हमें जो total depreciation पहले बीना किसी बात को सोचे हुए निकालना है amalgamation के normal depreciation निकाला जो seven like eight thousand आगे है अब हम देखेंगे कोई भी asset है अगर एक से ज़्यादा asset है और उस पर अलग अलग rate जैसे 50% 100% लग रहा अगर एक ही होता 100% सब पर लग रहा होता तो मैं two 75 और 90 days के ratio में divide कर देता अब यहाँ पर बीच में एक साल के बीच में कोई asset खरीदे और उस पर आधा depreciation लग रहा था तो इसलिए मैंने days के ratio में कर दिया अगर कोई और भी asset खरीदे रहे होते और उस पर जब पूरा भी लग रहा होता है कोई नई asset करीदे तो हम उसकी दिन से जिस दिन से हम use करें तब से लगाते हैं तो days का हिसाब हमें लगाना पड़ेगी देखे हमने अभी तक यह पड़ा है कि depreciation WDV method से लगता है अगर हम बात करें किसीज की income tax में तो income tax में जो depreciation होता है हो कैसे लगता है WDV method से लेकिन कुछ special cases में depreciation straight line method से भी लगता है तो वो हम पढ़ने जा रहे हैं उसके अंदर एक balancing charge होता है terminal depreciation होता है तो यह क्या होता है इसे समझते depreciation in case of power generating units यह power generating units shall have the option to claim depreciation either on the basis of straight line method और WDV and any option taken cannot be changed subsequently तो इनके पास एक option है यह चाहें तो अभी तक हमने जो section 32 पड़ा है WDV method से block of assets से उसके इसाब से depreciation लगा है या यह चाहें तो state line method का option भी चूज कर सकते हैं लेकिन अगर एक बार कोई भी option चूज कर लिया तो उससे फिर change नहीं कर पाएंगे if the SEC has claimed depreciation on WDV basis, depreciation shall be allowed on the basis of block of asset and if depreciation is claimed on SLM, depreciation shall be computed on the basis of individual asset however, concept of 180 days shall be applicable तो यह कह रहे हैं कि हम क्या करेंगे अगर state line method से लगा रहे हैं तो जैसे state line method काम करता है अलग लग asset के साब से normal चलेगा, वहाँ पर block system नहीं चलेगा और income tax ने state line method के अलग depreciation के rate दे रखें वो बहुत सारे हैं, बहुत अजीब हो गरीब भी हैं तो आप उसको याद रखने की कोशिश नहीं करें न देखें अगर exam में कुछ भी इस type का question आता है तो आपको depreciation का rate question में दे रखा होगा ठीक है, तो इसमें मेली बात है कि जो treatment होगा, sale के समय क्या होगा depreciation तो normal लगाना, state line method के साब से, लेकिन जब आप बेचेंगे तो profit loss होगा न तो profit loss कैसे निकाला रहे हैं, इसको भी normal तरीके से नहीं निकालेंगे जैसे हम accounting में करते हैं, यहाँ पर भी थोड़ा सा difference है, तो क्या है वो देखते हैं, जब हम sale of asset करेंगे तो क्या changes आएंगे, first हमारा term use आ रहा है terminal depreciation, तो यह क्या होता है terminal depreciation, if the asset is sold, any loss on their sale shall be considered as a terminal depreciation and shall be allowed to be debited to P&L account, देखिए, यहाँ पर concept क्या है, उसे समझते हैं, concept यह है, suppose हमारी कोई asset है जिसकी cost थी 10,000, कुछ सालों में depreciation लगते लगते, इसकी WDV हो गई, suppose 6,000 आज की date में इसको sale किया गया, suppose 5,000 तो हम accounting में इसे बोलते हैं, loss on sale of asset, ठीक है income tax में क्या बोला गया इसको, terminal depreciation, terminal word use होता है at the end, जब हम last में उसको use करते हैं, कोई जैसे asset है, उसका last year है, last time है तो उसे हम टर्मिनल use करते हैं, तो terminal depreciation कमता है, जब asset का use खतम हो गया, तो उस समय हमने जो depreciation लगाया यह सोच यहाँ पर यह है, कि आपने 10,000 से लेकर उसको 6,000 तक WDV पर लाए, उसकी अभी तक की life में आपने 4,000 का depreciation लगाया, बट it was insufficient, वो सही नहीं था, क्योंकि अगर आपको सही सही आपने depreciation लगाया होता, तो आज की date में, हमारी asset की WDV 5,000 होनी चाहिए थी, लेकिन है 6,000, इस का मताँ आपने अभी तक 1,000 का depreciation कम लगा रख रहा है, तो PGPP यह chapter यह कहता है, कि आप 1,000 रुपे को loss ना बोलिए, इस 1,000 रुपे को आप बोलिए terminal depreciation, यह loss नहीं है, यह असल में वो depreciation है, जो आपने अभी तक नहीं लगाया, तो आप इसको लगा दीजिए, यह loss नहीं बोल करके, इसे हम क्या बोल रहे है, terminal depreciation, क्योंकि अगर हमने इसे loss on sale of asset बोल दिया, तो यह capital gain के chapter में हम पहुच जाएंगे, तो इन्होंने का इसी चप्टर में रहिए, तो हमने इसी चप्टर में रोकने के लिए बोला, यह business का loss है, business का expense है, ना कि capital gain में loss है, तो इसको यहीं पर loss दिखाई है, इसलिए इसका नाम रखा गया, terminal depreciation, तो यह बात आपको समझ में आ गई, अब हम बात करते हैं, दूसरा term जो use होता है, जिसका नाम है, balancing charge, यह क्या है, balancing charge, इसको समझते हैं, with the help of example, suppose जो मैंने अभी अभी बताया था आपको, इसी में, मैं थोड़ा सा changes करता हूँ, cost है 10,000, WTV है 6,000, selling price है 7,000, तो normal accounting में हम इसे कहते हैं, profit on sale of asset, 1,000 रुपेस, लेकिन अगर हम इसे profit on sale of asset बोलेंगे, तो हम capital gain के chapter में पहुच जाएंगे, इसे दूसरे तरीके से सोचिए, इसका मतलब यह है कि हमने depreciation ज़्यादा लगा दिया, वही हमने इसको WTV 6,000 है, विकरी asset selling price है 7,000, इसका मतलब आगर आपने depreciation 1,000 रुपे कम लगाया होता, तो इसका selling price का equal WTV होता, depreciation आपने 1,000 extra लगा दिया, और depreciation कहां लगाया है, आपने PGPP के chapter में, P&L account में depreciation पिछले सालों में लगाया है, तो जब PGPP में extra depreciation लगाया है, तो reversal भी PGPP के chapter में होना चाहिए, तो ये बात सोचते हुए, इन्होंने का कि ये 1,000 रुपीज profit on sale of asset नहीं है, ये business की income में आएगा, तो इसका नाम रखा गया क्या, balancing charge, और ये balancing charge, business की income मानी चाहिए, देखें क्या लेखा है, if the amount is received, after closing down of the business, still it will be considered as a business income, ठीक है, चाहे business आपका बंद हो गया, तो भी इसे business का ही income माना जाएगा, the excess over it shall be taxable, ऐसे capital gain under section 58, अब यहाँ पर यह बोला गया है, कि suppose, यहाँ पर selling price, 11,000 हो, तो आप fourth, देखो आपने अभी तक depreciation कितना लगाया इस पर, पर थाउजन, वई आपकी 10,000 की cost थी, और इस 10,000 की cost का WDV कितना है, six, तो accumulated depreciation, अभी तक का 4000 है, तो आप business में अभी तक का 4000 का खर्चा डाल चुके हो, जब से asset को use करना शुरू किया है, तो balancing charge, reversal 4000 से ज़्यादा कैसे हो जाएगा, तो ये कह रहे हैं कि आप selling price 11 है, तो देखो काईदे से profit जो हुआ है, वो तो 5000 का हुआ है, ये तो हमें पता चल रहा है, 6000 की WDV है, 11,000 में sale किया तो 5000 का profit है, ये तो हमें पता चल रहा है, अभी तक हम accounting में इस profit को profit ही बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर इन्होंने कहा, हम balancing charge बोलेंगे, जैसे हमने पहले दिया था, तो balancing charge कितना होता है, ये कहरें, balancing charge हो सकता है, जादा जादा जेतना depreciation लगाया था अपने, तो to the extent of 4000, maximum, ये कितना हो सकता है 4000, और उसके उपर जो भी का, अब आपकी कोई 10,000 के asset खड़ी दी और 11 मिला, तो ये तो profit हो गया न, capital gain हो गया, तो बागी का, selling price above cost, will be capital gain, section 58, depreciable asset पे तो short term capital gain ही होता है, तो यहाँ पर ये बोला, कि हम लोग क्या बोलेंगे, कि भाईया, आपको capital gain के chapter में जाना पड़ेगा, और balancing charge maximum कितना हो सकता है, जितना अभी तक आपको depreciation अला हुआ है, मतलब अगर आपका selling price cost से कम है, और profit हो रहा था, सारा का सारा balancing charge, cost से जादा है, तो up to the cost balancing charge, उसके उपर का, अब मैं इसे एक और method से show करके दिखाता हूँ, समझाता हूँ आपको, suppose, आपकी cost है, जैसे हमने बोला 10,000, इसमें से depreciation लगाते लगाते, WDV आ गई, 6,000, ठीक है, इन केस, आपका selling price, WDV से कम है, तो उसको कह नाम दिया हमने, terminal depreciation, यह इस एरिया में आएगा, फिर हमने balancing charge बोला, अगर selling price, WDV से ज़्यादा है, लेकिं cost से कम है, तो इस एरिया में जो होगा, यह होगा, balancing charge, और अगर selling price, इस से cost से उपर है, तो यह capital gain होगा, तो capital gain होगा, जितना selling price cost से उपर है, तो capital gain कितना होगा, selling price minus cost, ठीक है, और balancing charge कितना होगा, if selling price is, less than cost, and more than WDV, selling price is, more than WDV, but less than cost price, तो हम क्या कहेंगे, balancing charge सीधा सीधा क्या है, selling price minus WDV, अभी मैं example लेकर सब बता दूँगा, और कहीं, अगर selling price cost से भी जादा हो गया, तो पूरा का पूरा ये वाला हिस्सा, cost और WDV का difference balancing charge हो जाएगा, तो balancing charge कितना आ जाएगा, cost minus WDV पूरा आ जाएगा, अभी हम एक एक example से समझेंगे, और terminal depreciation कैसे आएगा, terminal depreciation हमें पता, WDV जादा है selling price से, तो loss जो हो गया, वो हमारा WDV आजए, मैं एक एक करके, सबका example आपको बताता हूँ, सबसे पहले example, मैं आपको बताता हूँ, one, terminal depreciation का, मालिया cost है 10,000, WDV 6000, selling price should be less than WDV, अगर terminal depreciation होना है तो, तो मालिया selling price है 5,000, तो यहाँ पर terminal depreciation होगा, 1,000, that is loss on sale, जो हम normal accounting में बोलते हैं, और यह expense माना जाएगा, PGPB के chapter में, अब मैं आपको बताता हूँ, example number 2, अगर हमारा selling price WDV से ज़्यादा है, लेकिन cost से कम है, तो cost है हमारी 10,000, WDV है हमारी 6,000, selling price है 7,000, तो 7,000 selling price WDV और cost के बीच में है, तो ऐसी situation में हमारा जो balancing charge होगा, वो हो जाएगा selling price minus WDV, जो मैंने यहाँ लिखा है, 7,000 minus 6,000, तो 1,000 में रा balancing charge मतलब, income हो जाएगा, under the head, PGPB, जो पहले depreciation हम लगा चुके थे, वो आप reverse हो जाएगा, मैं आपको example number 3 बताता हूँ, दोनों ही चीज़े यहाँ cover हो जाएगे, example number 3 में, capital gain भी और balancing charge भी, example number 3 में, example number 3, cost है 10,000, WDV है 6,000, selling price है 11,000, एसी situation में हमारा balancing charge, कितना होगा, up to the cost, 10,000, minus 6,000, जो मैंने यह लिखा हूँ है, cost minus WDV, 4,000 balancing charge है, और capital gain, under section 50A, जो मैंने बताया, capital gain होगा, selling price minus cost, that is 11,000, minus 10,000, total profit 4 plus 1, 5000 का profit है ना, selling price, और अगर हम WDV को compare करें, तो यह हमारा system है, पूरा यह है topic, की कैसे हम straight line method से profit निकालते हैं, तो यह हम, अलग-अलग situation, और समझ लेते हैं, एक और फिर से situation number 1, selling price हमारा WDV से कम है, तो ऐसी situation में loss होगा, जिसे हम terminal depreciation का नाम देंगे, जैसे example number 11 है, इसको अगर हम देखें, तो यहाँ पर एक electricity company है, और इनके बास profit है 5 lakh का, before depreciation, during the year, company ने plant and machinery को बेचा है, 4 lakh वाली WDV वाली plant and machinery को 3 lakh में बेचा है, तो यहाँ एक लाग का loss हो गया है, जिसे हम terminal depreciation बोलते हैं, तो हमें business का profit निकालना है, तो profit before depreciation हमें दिया हुआ है 5 lakh, इसमें से less कर देंगे, terminal depreciation, जो हो जाएगा, 3 lakh रुपीज की हमारी selling price है, WDV 4 lakh है, 1 lakh का जो loss हो गया, इस हम terminal depreciation बोलते हैं, और यह business का expense माना जाता है, तो profit and gain from business of profession हमारा, 4 lakh रुपीज आ जाएगा, तो यह हमारा example number 11 से हमें पता चला, कि business की income हम कैसे निकालेंगे, situation number 2, selling price हमारा cost और WDV के बीच में है, तो balancing charge बोलते हैं उसको, जैसे अभी जो हमने example देखा, उसी में अगर हम मानें कि selling price है 4.50, और cost price है 5.25, तो हमारा जो selling price है cost से कम ही आ रहा है, लेकिन, जो WDV है 4 lakh उससे जादा है, तो हम क्या लिखेंगे, profit before depreciation, हमें पता है profit before depreciation 5 lakh है, और add हो जाएगा, balancing charge, balancing charge, business की income माना जाता है, तो business की income के तोबर पर balancing charge add हो जाएगा, तो selling price 450 है, WDV 4 lakh है, क्योंकि selling price cost से कम है, तो सारा का सारा profit, balancing charge के लाएगा, जब भी हमारा selling price cost से कम होगा, capital gain होगा ही नहीं, सारा balancing charge हो जाएगा, तो selling price, हमारा है 4 lakh 50,000, और cost, WDV 4 lakh, 50,000 का balancing charge business की income, तो 5 lakh 50,000, business की income आ जाएगा, total business income, चलिए आगे बढ़ते हैं, situation number 3, selling price हमारा cost से जादा है, तो जब हमारा cost से जादा है, जैसे selling price यहाँ 6 lakh लिखा है, यहाँ पर हमें लिखा था profit, before depreciation 5 lakh, यह दिया हुआ था, हम में बता रखा था, यह वह ही है, example जो पहले चल रहा तो, इसकी value में लिख देता हूँ, WDV 4 lakh है, और जो cost है 5 lakh 25,000 है, तो यहाँ पर हमें WDV 4 lakh दिया हुआ है, cost 5 lakh 25,000 है, selling price 6 lakh, क्योंकि selling price cost से ज़्यादा हो गया, तो capital gain भी आ गया, हम add करेंगे balancing charge up to the cost, balancing charge cost से ज़्यादा नहीं हो पाएगा, तो WDV 4 lakh है, और 525 की cost है, तो इसकी अमता 125 हम depreciation जो पूरा लगा चुके है, reverse हो जाएगा, तो business income हमारी आ जाएगी, 6 lakh 25,000, और साथी साथ, short term capital gain हो जाएगा, under section 50A, जो होगा selling price minus cost, तो यह 6 lakh, minus 5 lakh 25,000, 75,000, capital gain के chapter में आ जाएगा, और total income, gross total income हो जाएगी, 7 lakh, capital gain तभी होगा, जब हमारा selling price cost से ज़्यादा होगा, यह मैंने आपको पहले भी example के थूँ बताया, ठीक है, अब भी बता दिया, अपनी तरफ से भी मैं एग्जामपल लेकर value बता दिया, यह भी बता दिया, तो अब तक मेरे खाल से यह concept clear हो चुका होगा, set of and carry for all of unabsorbed depreciation, हमें depreciation allowed होता है business के expense की तरह लेकिन depreciation की वज़े से loss नहीं होना चाहिए business में, it means, अगर आपको profit है तो आप सारा का सारा depreciation less कर सकते हो, लेकिन अगर आपको loss हो रहा है या आपका profit depreciation से कम है तो आप depreciation उतना ही लिख सकते हैं जितना profit है, अगर आपका profit है ही नहीं तो आप depreciation नहीं लिख पाऊँगे, example के तोर पर, suppose आपका profit before depreciation है 20,000 और depreciation है 50,000, तो normally हम क्या दिखाते हैं 30,000 का loss, लेकिन income tax कहता है कि भीया आप depreciation 20,000 ही लिख सकते हो, और जो 30,000 का depreciation है, इसका treatment क्या होगा, यह मैं अभी बताता हूँ, आपका profit निल हो जाएगा, मतलब depreciation की वज़े से कभी भी आपको loss नहीं होने वाले है, और अगर आपका पहले से loss है, पहले ही loss है, ठीक है पहले ही loss है, एक लाग उपे का loss है, और depreciation 50,000 है, तो आप depreciation लिख ही नहीं सकते, पूरे का पूरा 50,000 का depreciation, हम profit के loss से तो नहीं लिख पाएंगे इसमें, तो इसका क्या करेंगे, वही हम सीखने जा रहे हैं, तो इसका मतला हमें यह पता चल गया, profit का होना जरूरी है, क्या लिखाएं, if current year depreciation could not be set off from business profit, क्यों, मैंने क्या बताया, कि अगर हमारा business में profit कम है, या loss है, तो उसका क्या करेंगे, वह हम यहां सीख रहें, तो इसको क्या करिएं, लिखाए, set off करिए, first against profit of any other business or profession, मतलब, suppose, आपको, आपका जो यह depreciation है, business A से है, आपको कुछ लिख नहीं पाए, आपका और भी business है, profession है, एक B business हो रहे है, वहाँ पर आपका profit होड़ा है, पाच लाग, तो यह depreciation यहां से less कर, दूसरे business की income से less कर लो, यह point number A बोलता है, point number B क्या कहता है, आईए उसे समझते हैं, the balance if any against income under any other head, except from casual income and income from head salary, अब यह क्या बोल रहा है, मैंने कहा 50,000, पूटा सेट अफ कर लो, लेकिन क्या होगा, अगर business दूसरे है यह नहीं, है यह नहीं business दूसरे, या दूसरे business है, उसमें भी loss है, या उसमें profit भी है, मालिया 20,000 का profit है, तो आप 20,000 कर लेस कर सकते हो, तो बाकी का जो 30,000 रह गया, उसका क्या करेंगे, तो या तो दूसरे business ही नहीं है, या दूसरे business है, उसमें भी loss है, या उसका profit insufficient है, तो क्या करेंगे, तो क्या लिखाए, आप इसे other head से set off कर लो, और हमें पता है, हमारे पास कितने head होते हैं, पाँच, salary, house property, business profession, capital gain, and other sources, business में तो है यह नहीं, तब ही तो हम आगे बढ़ रहे हैं, business में और business से हमने कोशिश करके देख लिए, सबसे पहले तो और कोई नहीं है, तो हम आगे बढ़ रहे हैं, तो आगे बढ़ रहे हैं, तो यह कहने की salary से allow नहीं होगा, salary के हैट से allow नहीं होगा, और दूसरा casual income, other sources में आदी है, casual income, casual income जैसे lottery लग गए, तो उन बने का करोर पती में जीत गए आपको, cryptocurrency से आपको profit हो रहा है, तो उन सब से आप नहीं कर पाऊगा, तो यहां B point में क्या लिखा है, the balance if any against any income under any other head, accept casual income and income from the self, the unabsorbed depreciation can be carried for an, अम मालिया वो भी नहीं है, दूसरे head में income नहीं है, या कम है, तो क्या करेंगे, तो इसका नाम हो जाएगा, unabsorbed depreciation, unabsorbed मतलब जो हम absorb नहीं कर पाए, वसूल नहीं कर पाए, cut नहीं कर पाए, set off नहीं कर पाए, तो उसको क्या बोलेंगे, unabsorbed depreciation, और इसको क्या करेंगे, इसे अगले साल लेकर जाएंगे, और time limit नहीं है, unlimited, अब पचास सो, दो सो साल, जब तक यह खतम नहीं होता, आगे लेकर जाओ, लेकर जो, लेकर, तो अगले साल बी लोस हुआ, तो अगले साल का depreciation भी आगे लेकर जाओ, सब एकटा होता रहेगा, आगे बढ़ता जाएगा, असेसी में और में नोट केरी ओंड़ बिजनेस, हो सकता हमारा बिजनेस बंद हो जाए, तो भी इसे आगे लेकर जाओ, क्योंकि और इंकम होगी, और बिजनेस होगा, उससे सेट अट अफ कर लेना, अब लॉस है, तो लॉस के लिए भी है, यह लॉस है ना, तो दूसरे बिजनेस के प्रॉफिट से सेट अफ कर लो, लॉस के, वो भी नहीं है, तो अधर हैड से सेट अफ कर लो, कैज़ूल इंकम और सेलरी को छोड़ कर, लेकिन अगर वो भी लॉस है, तो लॉस भी तो अगले साल जाएगा, तो लॉस को भी carry forward करो, unabsorb depreciation को भी carry forward करो, लेकिन unabsorb depreciation क्या है, unlimited time है, लेकिन लॉस के लिए 8 साल का time है, तो अब बताओ, आपके पास दवाई रखिए, एक Alupathy दवाई है जिसकी कोई expari नहीं है, और एक Alupathy दवाई है जिसकी expari है एक साल बाद, सिर में दर्द है, अर्युवेदिक दवाई भी सिर दर्द की है और ऐलुपेथी भी सिर दर्द की है और सिर दर्द की ऐलुपेथी की दवाई की एक साल बात की है उसका unlimited time है, तो आप पहले वो दवाई लोगे जिसके expiry है ऐसे ही हमारे पास दो चीज़े खाने के लिए है एक चीज़ दस दिन चलेगी, एक चीज़ एक दिन बाद खराब हो जाएगी तो हम पहले वो खाएंगे जो एक दिन बाद खराब हो जाएगी वरना वेस्ट हो जाएगी ऐसे ही बिजनिस का loss आठ साल का expiry time है अनर्जोड अप्रिशेशन का unlimited time है तो पहले expiry वाला loss पहले उसे set off करेंगे तो इसलिए fourth point में लिखा है कि अगर हमें loss है तो पहले loss को set off करो, बाद में अनर्जोड अप्रिशेशन को set off करो In case of carry forward of business loss the set off in the succeeding year shall be done in the following manner अगर कोई loss, अब क्या है, हमारे पार loss भी है, अनर्जोड अप्रिशेशन भी है अगले साल क्या होगा, अगले साल का current year का depreciation भी तो होगा तो अगर अगले साल हमें profit हुआ, तो सबसे पहले क्या less करोगे आप यह नहीं कह सकता है, सबसे पहले loss को अगर उसे less करने के बाद profit अभी भी बचा हुआ है, तो brought forward loss क्योंकि उसका expiry time है, तो set off brought forward loss और अगर उसके बाद भी profit बचा है तो unabsorbed depreciation जिसका unlimited time तो इस sequence में हमें write off करना है तो क्या हमने सीखा carry forward के लिए, सबसे पहले depreciation जो current year का, current year का depreciation सबसे पहले कहां से less करो, उसी साल के, उसी business के profit से अगर उस business के profit से set off नहीं हुआ, तो दूसरे profit को देखो, दूसरे business के profit को देखो, अगर दूसरे business के profit से भी नहीं हुआ तो दूसरे head देखो अलग-अलग head of income salary और casual income को छोड़ कर और अगर उससे भी set of नहीं हुआ तो अगले साल लेकर जाओ फिर अनफ्जो डेप्रिशेशन कहलाएगा अगले साल लेकर जाओ लेकिन अगले साल नंबर तीसरे नंबर पर आएगा पहले नंबर करण्टियर अगले साल के डेप्रिशेशन का दूसरे नंबर पर ब्रोट फर ओर लोसेज का तीसरे नंबर पर ये नंबर आएगा तो यह हमने सीखा set of का क्या system है कैसे कैसे हम set of करें example देखते है example हमारे पास 15 है और इसकी मदद से हम सीखते हैं कि क्या करना है बिजनेस इंकम बिफोर डेप्रिशेशन 72,000 डेप्रिशेशन 94,000 इंकम फ्रॉम हाउस प्रोपर्टी 60,000 अधर सोर्सेश 6,000 एं सेलरी 3,000 तो हमें निकालना है इंकम तो सबसे पहले हम क्या लिखें एक हमारी हाउस प्रोपर्टी की हेड होता है सेलरी का भी है सेलरी का हेड सबसे पहले सेलरी का हेड सबसे पहले होता है फिर हाउस प्रोपर्टी भी होता है हमारे पास और हाउस प्रोपर्टी के बाद PGPP भी है और अधर सोर्सेश भी है हम कैसे सैट ओफ करें सेलरी की इंकम हमें दिवी है एलक और हाउस प्रॉपर्टी की इंकम दिवी है 60,000 और अज़र सोर्सेश हमने यह लिख लिया सेलरी लिख लिया अज़र सोर्सेश है 6,000 बिजनेस इंकम है 72,000 और इसमें 94,000 का हमारा depreciation है तो हम depreciation लिखेंगे up to profit 72,000 तो ये तो निल हो गया हमारा ये तो खतम हो गया अब हमारे पास depreciation बचा कितना डप्रिशेशन हमारा था 94,000 जिसमें से 72,000 का तो सेट अफ हो गया बागी कितना रह गया 22,000 का रह गया तो हम नहीं क्या बोला है कि ये जो depreciation है ये हम लोग क्या कर सकते हैं ये depreciation हम सेट अफ कर सकते हैं कहां से इसी ओवर हैड की income से लेकिन salary से नहीं कर सकते हैं और casual income से नहीं कर सकते हैं तो इसकंदा salary तो पूरा का पूरा तीन लाग बारा जाएगा क्योंकि salary से तो set off हो नहीं पाएगा अब 22,000 set off करने के लिए हमारे पास other sources का option भी अवलेबल है और house property का भी option अवलेबल है तो आप किसी से भी कर लो कोई दिक्कत नहीं तो आप चाहें तो 60,000 है house property इससे 22,000 का यह set off कर लो यहाँ पर लिख देता हूं मैं minus current year depreciation 22,000 तो हमारे पास जो income आ जाएगी 60,000 minus 22,000 38,000 income आ जाएगी और other sources की 6,000 आ जाएगी अब चाहो तो 6,000 other sources से कर लो बाकी 60,000 बात होई है क्या फरक पड़ता उससे तो यह total income हो जाएगी हमारे तो यह हमें ध्यान लखना है कि कैसे कैसे set off करना salary से नहीं कर पाएगी लेकिन हम यह ग्रोस टोटल income आ जाएगी हमारी 3,000,000 plus 38,000 plus 6,000 3,44,000 अगर हमारा unabsorbed depreciation एक लाख रुप्या होता तो 60,000 पूरा house property पूरा 6,000 other sources salary से कर नहीं सकते थे तो फिर next year इसे carry forward करते हैं PK furnishes the following particulars उसकी business income है before depreciation अभी current year का depreciation less नहीं हुआ है current year का depreciation जादा है और income from house property है income from other sources है और income from salary तो बच्चों सबसे पहले हम क्या करेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे income from salary heading बगड़ा तो डालेंगे उस अब आप डालेंगे उस अब डालेना competition of taxable income तो income from salary वो है 3 lakh और अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूँ कि आप business के loss को salary की income से set off नहीं कर सकते हैं तो इससे तो कोई छड़ा खानी होगी नहीं आपकी अब आपकी है एक income from house property और वो है 60,000 और एक है profit before depreciation 72,000 इसमें से हम depreciation less करेंगे लेकिन depreciation क्योंकि इससे ज़्यादा है depreciation to the extent of profit ही हम less कर सकते हैं कभी भी depreciation की वज़े से EGPP में loss नहीं आता है तो हमारा जो depreciation रहे गया remaining depreciation वो कितना रहे गया 1,48,000 था जिसमें से 72,000 का तो profit before tax से set off हो गया तो हमारा 76,000 रुपीज का depreciation बज़ गया इस 76,000 में से हम house property से set off कर लेते हैं क्योंकि current year का जो depreciation है वो salary के अलावा हार चीज़ से set off हो जाएगा और long term capital loss से नहीं और इसे तो हम यहां पर 60,000 रुपीज house property के profit से set off कर लेते हैं गरंटियर depreciation तो यह भी निल हो गया अब हमारे पास बचा है income from other sources और यह हमारा बचा है 16,000 रुपे का तो income from other sources जो है वो है 6,000 और हम income from other sources से set off कर लेते हैं करंटियर depreciation 6,000 तो यह भी निल हो गया अब हमारा जो बचा है remaining वो unassort depreciation हो जाएगा जो बचा हुआ depreciation है 10,000 और वो next year के लिए carry forward हो जाएगा और total इस साल की income 3,000,000 हो जाएगी section 35 हमें बताता है कि जब भी कोई business scientific research के लिए खुद खर्चा करता है या किसी को donate करता है तो उनको 100% deduction मिल जाती है कैसे होगा वो पूरा हम देख लेते हैं scientific research means any activity for the extension of knowledge in the field of natural और applied science including agriculture, animal और fisheries तो animal husbandry, fisheries, agriculture ये भी include हैं ये नहीं है कि केवल यही है इनके अलावा और चीजों पर भी जहां पर भी आप scientific research करेंगे उनको सब को cover किया जाएगा तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर assessi खुद scientific research कर रहा है तो क्या होगा खुद खर्चा करता है तो क्या होगा तो revenue nature जो भी expenses होंगे और capital nature expenses होंगे 100% allowed है अगर वो उसके अपने business profession से related है तो अगर कोई भी अपने business profession से related R&D करता है research and development का खर्चा करता है तो चाहे वो revenue nature हो चाहे वो capital nature हो 100% allowed है अब यहाँ यह बात समझने की है कि revenue nature का खर्चा तो allowed होता है लेगिन capital nature के खर्चे पर तो हमें depreciation मिलता है लेगिन वो भी 100% allowed है इसका मताब आप यह assume कर सकते हो मन में कि 100% depreciation allowed हो रहा है क्योंकि यहाँ पर 100% allowed हो रहा है तो जब मैं depreciation पढ़ा रहा था तो वहाँ पर मैंने बताया था कि अगर कोई asset scientific research के लिए use होती है revenue nature की बात करें revenue nature का खर्चा during the period of business जब आमने खर्च की है तब तो allowed है ही लेकिन अगर आमने business शुरू करने से पहले के खर्चे करें तो तीन साल के वो खर्चे भी allowed है जिस साल business शुरू होगा उस साल expenses before the commencement of business revenue expenses on salary और क्योंज इड नहीं आएगा salary जो भी research staff को आपने दिया है या research करते हुए जो material use हुआ है तीन साल पहले तक का preceding the date of commencement of business shall be allowed 100% in the year in which business is commenced तो जिस साल business शुरू हुआ है उस साल आपको पिछले तीन साल तक का revenue nature expenses allowed हो जाएगा जिसमें material और salary वगड़ा include हो जाएगा for example ABC limited ने business शुरू किया इसी साल previous year में 1st July को लेकिन इन्होंने business शुरू करने से पहले दो लाग रुपे का खर्चा तीन साल पहले से कर रखा है ठीक है और end the price का authority has certified expenses of rupees 1.5 lakh तो इन्होंने 2 lakh का खर्चा किया लेकिन 1.5 का certified हो गया है कि आप ही 1.5 lakh का खर्चा genuine है हम मान जाते है तो इसका मतदद 3 साल तक का खर्चा उस इस हमारे current PVCR में allow हो जाएगा जिस साल आपने business शुरू किया है लेकिन 3 साल से पुराना खर्चा लाओ नहीं होगा ठीक है ना तो फर्स जुलाई को अगर आपने business शुरू किया तो फर्स जुलाई से पिछली 3 साल देखेंगे और फिर्स जुलाई से लेकि rh deeply तीन साल का खर्चा लाओड लोगा उससे पुराना खर्चा लाओड नहीं बिजनेस शुरू होने के बाद तो 100% अलाउट है उसमें तो कोई बात ही नहीं हम अब बात करते हैं capital nature expenses की तो capital nature expenses expenses before the business start अगर business के शुरू करने से पहले के capital nature खर्चे हैं हमने अभी अभी देखा revenue खर्चे तो तीन साल के लाउट होते हैं तो क्या capital के भी capital expenditure भी तीन साल तक के लाउट हो जाएंगे तो यहां लिखा capital expenditure during the three year preceding the date of commencement shall also be allowed as deduction in the year of commencement of business इसमता capital nature खर्चे भी नहीं लगता है है और research के लिए आप land खरीते रहें तो आप तो हर कोई क्या करेगा अदर्वाइस जमीन खरीते का और दिखाएगा कि वो research and development करना विजिनर्स शुरू कर देगा तो land के लिए कोई भी खर्चा है तो वो allow नहीं होगा बाकी सब expenses allow हो जाएंगे एक प्लांट खरीता है दूरिन दा इयर फर्स्ट जुलाई को सैंटिफी रिसर्च के लिए 30 लेक का यह तो सारा allowed है एस पर दब P&L of income tax act इंकम टेक्स act में जो P&L बनाएंगे उसमें आप खर्चे में डाल सकते हो वैसे तो आप accountancy में तो planter machine को P&L में नहीं डाल सकते हैं आप उसको balance sheet में दिखाते हो लेकिम P&L जो आप income tax के लिए बनाओगे उसके P&L में आप डाल सकते हो allowed है but if the company has purchased land for the purpose of scientific research वो allowed नहीं होगा similarly if the building has purchased for 40 lakh जिसमें 25 lakh land है तो केवल 15 lakh ही allowed होगा क्योंकि land and building में जो land की cost है वो allowed नहीं होगी आपको यह था business शुरू होने से पहले के तीन साल का खर्च अलाओड है capital HR भी तो business start होने के बाद कर तो अलाओड हो गई होगा expenses after the commencement of business वो भी सब अलाओड हो जाएगा आपको this reduction is available even if the asset has not been put to use for the purpose of scientific research आपने research के लिए asset खड़ी दिया यूज नहीं करी तो भी आपको allowed है अब हमें यह याद है हमने यह पढ़ा था depreciation में कि अगर हमारा depreciation profit से जादा है या loss के case में depreciation की वज़े से loss नहीं होता उसे carry forward करना पड़ता और उसे हम unabsorred depreciation बोलते हैं तो जब वो यह allow नहीं है तो यह कैसे allow हो जाएगा तो अगर capital expenditure है scientific research पर और profit insufficient है या loss है तो यह भी carry forward होगा same as unabsorred depreciation set off of unabsorred capital expenditure if profit of business before adjusting capital expenditure of scientific research is less than the capital expenditure of scientific research and full amount of capital expenditure could not be set off तो हम उसे unabsorred capital expenditure बोलेंगे set off and carry forward of unabsorred scientific research capital expenditure shall be done in the same manner as of the unabsorred depreciation तो जैसे unabsorred depreciation को carry forward or set off करते हैं उसी के साथ सत यह भी जाएगा बिल्कुल उसी तरह infinite time period है time period नहीं है आप इसको जबमर जी carry forward कर सकते हो यह तो हमने पढ़ा कि अगर जो हमारा assessi है वो खुद ही scientific research कर रहा है तो उस situation में उसको revenue nature और capital expenditure expenditure का क्या होगा वो सब हमने देखा अब हम बात कर रहे हैं कि अगर हमने contribution दिया है किसी और को अगर assessi ने किसी और को contribution दिया है किसी और को पैसा दिया है आप बही किसी और को भी पैसा दे सकते हो ज़रूरी नहीं है कि आप खुदी research करें आपको research करने में दिल्चस्पी नहीं है या आपका business ऐसा नहीं है कि आप अपने business में research करें आपके business से related नहीं भी है और आप किसी और को scientific research के लिए पैसा देते हैं तो भी आपको deduction बिल जाएगे Assessy can claim deduction even if he makes donation for the research whether or not connected to the Assessy business Assessy के business से connected है या नहीं इस बास से कोई फरक नहीं पड़ेगा deduction allowed shall be as follows आपने notified approved research association को पैसा दिया है जिसका object है scientific research कर तो आपने scientific research करने वाली approved notified association को पैसा दिया है या आपने notified approved university को पैसा दिया है या आपने notified approved college को पैसा दिया है या और कोई notified approved institution है for the use of scientific research related or not related to assessi business इसका मिलब आपने notified research association को approved university, college या other institution को पैसा दिया है scientific research के लिए तो आपको 100% deduction मिल जाएगी जितना भी आपने payment किया है उसका 100% आपको allowed हो जाएगा खर्चा, an amount paid to an approved Indian company to be used by it for the scientific research provided that all of the following condition are satisfied, अगर आपने company को दिया है, first part में company नहीं था यहाँ पर है company लेकिन company कोंसी Indian company जो approved है तो आपने approved Indian company को पैसा दिया है scientific research के लिए, ऐसी company जो Indian है मतरा India में registered है, company का main object research करना है development है और company approved है, तो जितना भी आप पैसा देंगे उसका 100% आपको allowed होने वाला है यह तो हम पहले भी पर चुके हैं सारी की सारी, लेकिन वहाँ था scientific research के लिए पैसा दिया हो, यहाँ लिखा है which has its object doing research in social science और statistical science, हमने पहले देखा था scientific research के लिए, यहाँ पर social science और statistical science में research के लिए, अगर आपने पैसा दिया है, वो भी आपका 100% amount allowed है depreciation नहीं मिलेगा, जो भी आप इस section में deduction लेंगे, उस पर depreciation आपको नहीं मिलेगा क्योंकि 100% आपको खुदी लग चुका है depreciation, it is not necessary, the assessor should himself carry on scientific research deduction अभी लेवल है, चाहे वो खुद करें या कोई और, किसी और से करवाए मताँ आप अगर अपने first revenue या capital के लिए था, scientific research आप किसी और से करवा रहे हैं, अपने व्यापर तो भी allowed है, तो यह सब हमारा scientific research के लिए था, कि भाईया क्या-क्या allowed है एक्स लिमिटेड है, जिनका incorporation हुआ है, पिछले साल, first January को, क्योंकि हमारे previous year से पिछला first January है, और यह manufacture कर रहे हैं, tires का, tubes का, motor vehicle के लिए, manufacturing unit setup इसी साल हुई है, first May को, the company commences manufacturing operation on first June, the total cost of planter machine install is 55 crore, the set plant and machinery included second and plant and machinery bought for 20 crore, and the new planter machinery for scientific research, जो 15 crore में खरीदा, compute the amount of depreciation allowable under section 32, हमें कितना depreciation मिलने वाला है, तो, opening WDV के बारे में हमें कुछ बताया नहीं है, हमने उसको निल लिखा, add करते हम, cost of acquisition of assets acquired, इन्होंने total 55 crore rupees की asset खड़ी दी है, इस 55 crore में से इन्होंने scientific research के लिए 15 crore की asset खड़ी दी है, तो जो scientific research के लिए asset खड़ी दी है, उसके उपर हमें कोई भी depreciation नहीं मिलेगा, क्योंकि उस पर 100% section 35 में ही हमें deduction मिल जाएगी, तो यहाँ पर बचिवी asset होगे 40 crore, इसके उपर WDV for depreciation 40 crore, normal depreciation लगेगा 40 crore का 15%, 6 crore रुपीज, और additional depreciation के लिए हमने पड़ा था कि जो new planter machine रियू दी है, उसके उपर additional depreciation लगता है, यहाँ लिखा है 55 crore में से, 15 crore तो scientific research के लिए हमने use की है, उसके उपर तो कोई भी depreciation नहीं लगेगा, और second hand plant है 20 का, और second hand पर additional depreciation नहीं लगता है, new asset पर additional depreciation लगता है, तो बाकी जो balance बचा, 20 वो new है, planter machine नहीं जिस पर additional depreciation लग जाएगा, तो additional depreciation, 20 crore का 20%, olex का हमारे पास, closing, WDV या हम कहें, opening WDV, for next year, 30 crore आ जाएगी, तो इस साल depreciation हमें कितना मिलेगा, section 32 में 10 crore रूपीज, 6 crore normal, और 4 crore additional, 15 crore रूपीज, हमें section 35 में allowed expenses हो जाएगा, scientific research के लिए, जो भी हमने capital expenditure allowed होता है, scientific research के लिए, वहाँ पर हम भी deduction मिल जाएगे, example number 18, first April को previous year में, 4 plant हैं ABC Limited के पास, A, B, C, D, जिस पर 15% का depreciation लगता है, और इसकी value 5,40,000 है, 14,6 को एक new plant purchase, plantee which was initially purchased for 96,000, for conducting scientific research is transferred from laboratory to factory, no other asset is purchased or sold, find the depreciation, तो देखें, scientific research के लिए, जो हमारी asset होती है, उसको आप, अगर, scientific research के लिए, जिस साल आप use करते हैं, उस साल आपको 100% deduction मिलती है, अंटर सेक्शन 35, चाहिए वो capital expenditure हो, एक तरीके से, उसकी WDV क्या हो चुकी है, निल, अब ये भी हो सकता है, कि आप उसको फिर scientific research की बजाए, आप उसे normal business के लिए यूज करें, अब नॉर्मल यूज के लिए आपने इसको लिया है, तो हम क्या करेंगे, कैसे दिखाएंगे इसे, opening WDV, PVCR को, A, B, C, D, 5,040,000, add करेंगे, cost of acquisition, of assets, acquired, और ये asset, EI है हमारी इस block के अंदर, लेकिन इसकी जो cost थी, वर थी 96,000 की, ठीक है, और उस पर 96,000 का, deduction हमें मिल गया होगा, section 35 में, तो उसकी value निल आएगी, cost of acquisition में जोड़ेगा, लेकिन निल जोड़ेगा, क्यों, क्योंकि अगर हमने इस asset को बेचा, तो इसका जो selling price है, वो यहां से less हो जाएगा, तो depreciation कम हो जाएगा, future में, जो भी उसका selling price होगा, तो अगर हम, कोई asset, scientific research के लिए, खरीद कर उस पर claim करते हैं, deduction under section 35, और फिर उसको, scientific research से हटा कर, normal use में लाते हैं, तो वो हमारे block of asset में, जोड़ जाता है, लेकिन, nil value पर जोड़ता है, तो हमारी, WDV आ जाएगी, for the purpose of depreciation, 5,40,000, इस पर depreciation लगेगा, 5,40,000 का 15%, कितना हो गया? 81,000, और WDV, और next year, हमारे लीग क्या हो जाएगी, 5,40,000 मैनस 81,000, for like 59,000, अगर हमने, national laboratory को, payment किया है, या, हमने university को payment करा है, या हमने IIT को payment किया है, तो ऐसी case में क्या होगा? तो अगर असेसी ने national laboratory को, university को, या IIT को, या किसी और approved specified person को, पैसा दिया है, जो direction है, उसके हिसाब से, scientific research के लिए, तो government ने, वो scientific research program को, approve किया है, तो उसके ऊपर भी आपको, 100% deduction, अलाव हो जाएगे, तो जो आपने payment किया होगा, approved national laboratory को, university को, या IIT को, कोई भी scientific research program है, जो government के थूँ approved है, तो उसके आपको, 100% deduction मिल जाएगे, Mr. X हैं, उन्होंने बता रखा है कि, कौन-कोन सी payment, उन्होंने scientific research के लिए करी है, इन्होंने payment किया है, K research limited को, एक company को research किया है, 20 lakh rupees, research के लिए payment किया है, LMN college को payment किया है, 15 lakh, 10 lakh, इन्होंने OPQ college को दिया है, 10 lakh, K research and LMN college are approved research institution, and these payments are to be allowed for the purpose of scientific research, तो इसके उपर आपको 100% deduction मिल जाएगी, K research और LMN के लिए, National Laboratory को 8 lakh दिया, इस पर आपको 100% का deduction मिल जाएगा, machine ही आपने purchase किया है, इन-house scientific research के लिए, तो capital expenditure on in-house scientific research, इस पर भी आपको 100% deduction मिल जाएगी, salary दिया है, in-house research के लिए, तो ये revenue expenses है, ये भी आपको 100% मिल जाएगा, हमें section 35 में बताना है, कि आपको कौन-कौन सा कर्चा allowed होगा, except this sub-allow हो जाएगा, 20, 15, 8, 25 and 12, तो section 35 में, allowed expenses जो आपको होगा, वो कितना हो जाएगा, 20 plus 15 plus 8 plus 25 plus 12, तो 80 lakh rupees आपको allowed हो जाएगे, scientific research के लिए section 35 में, company engaged in business of biotechnology और manufacturing और article और thing, etc. section 35 2 AB, if companies engaged in the business of biotechnology और in business of manufacture और production of any article और thing, except those are specified in the 11th schedule, तो उनका जो भी capital और revenue nature का expenses है, other than land and building, वो सारा allowed हो जाएगा, in-house research development का 100%, जैसे हमारा section 35 था, scientific research, ऐसे ही ये भी section है, इसमें भी हो जाएगा, इन्होंने कहाए, कोई भी biotechnology या कोई manufacturing कर रहा बिजनेस, तो उसको अलाव होगा, लेकिन वो जो सामान मनाते हैं, वो 11th schedule में ना हो, 11th schedule में क्या है, मैंने आपको दिखाने के लिए बता दिया, जैसे तंबाकू, cigarette, बीड़ी, विस्की, इस टाइब की जर्नल चीज़े हैं, ये हैं, इसके अलावा, cosmetic items हैं, उनके लिए, in-house research वगरा के लिए, गौर्वन चाहती नहीं की पैसा दिया जाया, उन्हें 100% छूड़ दी जाया, तो इसलिए वो भी हैं, chocolates वगरा हैं, तो कुछ चीज़े हैं, जो हटाई गई हैं, तो मतलब आपको इतना ज़्यादा tension नहीं लेनी की, एक एक चीज़ आपको याद होनी चाहिए, बस आपको बोला कि, 11th schedule में जो लिखा हैं, उनके अलावा आपको कुछ करते हैं, तो आपको मिल जाएगा, तो आपके मन में ये विचार आ सकता है, कि 11th schedule में क्या लिखा हुआ है, तो उसमें ये ये items लिखी हुए, जिन पर आपको deduction मिलने वाली नहीं है, example number 20, X Limited ने बताया है, कि उन्होंने क्या-क्या payment करा है, और हमें बताना है, कि उन्हें क्या-क्या छूट मिलने वाली है, जैसे कि उन्होंने Indian Institute of Science Bangalore को scientific research के लिए payment किया है, तो 100% deduction मिल जाएगी, 1,00 रुपीज, deduction, under section 35, IIT को दिया, Approach scientific research program के लिए, 100% deduction मिल जाएगी आपको, 250,000 रुपीज, आपने जैसे को दिया है, company registered in India, Indian company को दिया है, और object है scientific research के लिए, अगर ये approved है, अगर हम ऐसा मानते हैं, तो हमें 100% deduction यहाँ पर भी बिल जाएगी, 4,00 रुपीज, expenditure in-house research के लिए किया है, prescribed authority से, revenue nature खर्चा allowed है, capital nature खर्चा allowed है, land नहीं होना चाहिए, land है 5,00, वो नहीं मिलेगा, तो इसमें से 5,00, less कर देंगे, तो 2,00, 50,000 रुपीज पर 100% allow हो जाएगा, तो यह total amount हमारा, 13,00, 13,00, allow हो जाएगा हमें, expenses, अब है donation for scientific research, and rural development, section 80, GGA, यहाँ पर यह बता रखा है, कि हमने अभी तक यह सीखा, कि अगर आपका business profession है, और आप scientific research के लिए, अगर आप donate करते हैं, तो आपको deduction मिल जाती है, PGPP में, profit and gain from business or profession, लेकिन, अगर आप, को business की income नहीं हो रही है, suppose आप salaried employee है, आपकी other sources है, आपकी house property के income है, और फिर भी आप scientific research के लिए, किसी को payment करते हैं, तो भी तो आपको deduction मिलनी चाहिए, तो section ATGGA में deduction मिलती है आपको, deduction under this section is available to all SSC, whether resident or non-resident for the amount donated for the purpose of scientific research, such donation can be made to associations, universities, colleges or institutions जो approved है, जैसे हमने देखा था section 35 में, approved institutions को, association, university, college को, अगर आप पैसा देते थे, आपको 100% deduction मिलती थी, business profession में, ऐसी अगर आप और कोई है, business profession के अलावा, आपको कहीं भी income हो रही है, चाहिए आप resident है, non-resident है, अगर आप donate करते हैं, तो आपको deduction मिलने वाली है, साथी साथ, social science और statistical research में भी, यहाँ पर include है, second point में लिखा है, कि यह deduction तब ही मिलेगी, जब आपकी PGPP की income नहीं है, क्योंकि PGPP की income है, तो section 35 में ही आपको deduction मिल जाएगी, 80 GGA में deduction का मतलब ही नहीं होता है, if the deduction is claimed under this section, तो और किसी section में आपको यह deduction नहीं मिलेगी, और यहाँ लिखा है, कि अगर donation cash में दिया गया है, 10,000 से कम है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर यही पैसा 10,000 से ज़्यादा है, और cash में है, तो आपको deduction नहीं मिलेगी, sale of asset, which has been used for scientific research, अगर scientific research के लिए आपने asset को use किया है, तो उस situation में कैसे आप tax निकालेंगे, any amount realized on transfer of asset, which has been utilized for scientific research is taxable as business income, to the extent deduction was allowed, देखें आपको, suppose आपने एक 5,00,000 रुपे की asset खरीदी थी, और आपको section 35 में business की expenses allowed हो गया, अब आपने इसको बेच दिया, अगर आपने आप इसको 4,00,000 बेच दिया, तो इसकी एक तरीके से, जैसी आपको section 35 में deduction मिली, तो एक तरीके से, इसकी WDV निल हो गई, अब आपने 4,00,000 में बेचा, 6,00,000 में बेचा, तो ऐसी situation में 5,00,000 की income, जो business income आनी जाएगी, जो section 35 में deduction मिली थी, एक लाग रुपए जो उपर से मिले हैं, वो capital gain है, इसलिए वो capital gain के chapter में आएगा, तो यहाँ लिखा है, कि asset का use आपने किया है, sold करा है, without using for any other business purpose, तो आपने कियावल scientific research के लिए asset को use किया, और फिर बेज दिया, तो अगर आप उसे business के लिए use कर रही नहीं रहे हैं, सीथा scientific research के लिए use करके बेच रहे हैं, तो यहाँ लिखा है, कि आपका section apply होगा, और जो कम amount है वो business income होगी, कम amount किस चीज़ में compare होगी, selling price और जो section 35 में detection मिली थी, जो भी कम amount है, वो आपको business income हो जाएगी, और अगर cost से भी जादा है, तो capital gain आएगा, क्या होगा, अगर आपने इसको बेचा है, business के लिए use करके, तो जैसे ही आप इसे business के लिए use करते हैं, तो आप इसे block of asset में add कर देते हैं, cost of acquisition acquired during the year, लेकिन इसकी WDV nil add करते हैं, add होती है nil amount, क्योंकि इसकी WDV nil हो चुकी है, जैसे ही आप इसे business के लिए use करेंगे, हम add तो करेंगे, एक नई asset business में आगी है, लेकिन उसकी WDV nil है, भी बेचेंगे तो selling price माइनस हो जाएगा, और हमें पता है, session 50 में negative WDV आती है, या sada का sada set block बेख जाता है, तो ही हम उस पर capital gain निकालते हैं, session 50 में, तो हमने अभी तक क्या पड़ा, वो देख लेते हैं, फिर उसके उपर example देखेंगे, तो आपको अच्छे session में आ जाएगा, sale of scientific research, अगर आपने business के लिए use नहीं किया, और उसे बेचा है, तो selling price अब two cost business income है, उससे उपर capital gain है, और अगर आपने scientific research वाली asset को use किया, पहले business के लिए फिर उसे बेचा है, तो जैसे ही आप business के लिए use करेंगे, WDV में add कर देंगे, cost of acquisition of asset earlier use for scientific research, और उसकी WDV nil add करेंगे, और जब बेचेंगे उसका selling price minus हो जाएगा, नॉर्मल, चलिए example number 21 देखते हैं, ABC enterprise है, इन्होंने एक machine खड़ी दी थी, 5 lakh रुपीज में, 18th August को पिछले साल, previous year से भी एक साल पहले खड़ी दी थी, scientific research के लिए, तो इसका उन्दब, हमारा जो relevant previous year है, यह relevant previous year है, इससे पिछले साल, आपको deduction मिल गई, under section 35, और आपने पूरा का पूरा 5 lakh रुपे, claim कर लिया, खर्चा, एक तरीके से इसके WDV निल हो चुकी है, अब during the year 17 July, during the relevant previous year, previous year में 17 July को, हमारा research का काम पूरा हो गया, और हमने 31st March को, previous year के आखरी दीन इस asset को बेचे दिया, case number one, case number one, selling price है 1 lakh, और एप पार्ट है इसका, after using the same for business purpose, other than scientific research, हमने पहले इसे business के लिए use किया, फिर उसे बेचा, क्योंकि business के लिए use करना कब से शुरू किया होगा, 17 July से, हमने 17 July current year के अंदर, यहां से हमने इसको, research का काम खतम हो गया, और research का काम खतम होने के बाद, जुलाई से लेके मार्स तक हमने business के लिए use किया, the WDV or the respective block is 4,80,000, जिस asset के block के लिए use करा, उसकी depreciation rate 15% है, और उसका opening WDV 4,80,000 है, तो हम क्या करते हैं, इसी साल हमने use करा, और इसी साल बेच दिया, हम क्या करेंगे, opening WDV लिखते हैं, 4,80,000, इसमें प्लस करेंगे, cost of acquisition of asset, earlier used as, earlier used in scientific research, तो हम क्या लेंगे, इसकी cost, 5,00, minus deduction, जो मिल गई थी 5,00, तो इसकी cost of acquisition तो निल ले ली जाएगे, 4,80,000, मुम माइनस करते हैं, full value of consideration of assets, प्रासवर्ड दियर और यसे 1,00 में सेल आउड कर दिया, तो जब 1,00 में सेल आउड कर दिया, तो WDV, for depreciation आ जाएगी हमारी, 3,80,000, इसके उपर depreciation लगेगा, at the rate 15%, तो 3,80,000 का 15% depreciation हो जाएगा, 57,000, और WDV, for next year आ जाएगी, 3,23,000, कोई business के income नहीं होगी, कोई capital gain नहीं होगा, यह है case number one, जब हमने asset को वालेक में सेल किया है, उसका part A, अगर हमने पहले business के लिए यूज किया, उसके बाद इसे बेचा, अब हम बात करते हैं, part B की, part B में क्या लिखा है, without using the same for other purpose, हमने किसी और purpose के लिए यूज नहीं किया, scientific research के बाद इसे बेची दिया सिधा, ऐसी situation में, हम selling price, up to, deduction, allowed, under section 35, will be business income, over that, it will be capital gain, इन्होंने 5 लाग की ऐसर खरी दी और केवल एक लाग में बेची, सारा का सारा क्या हो जाएगा, business income हो जाएगा, 1 लेक, इनकी business की income हो जाएगी, 1 लेक रुपीस, और जो deduction है, इनको पूरे 4 लाग 80,000 रुपए के उपर मिलेगा, depreciation, और depreciation कितना लगेगा, 4 लेक 80,000 के उपर, क्योंकि इनका जो block है, वो 480 का है, उसके पाद 15% का depreciation लाएगा, मतलब कोई capital gain नहीं आएगा, और business की income 1 लेक रुपीस से बढ़ जाएगी, और depreciation नॉर्मल 480 पे मिलेगा, क्योंकि ये asset हमने business purpose के लिए उसकरी नहीं है, तो उसके उपर normal depreciation चलता रहेगा, अब हमसे second part पूछा जा रहा है, second part में case number two में, ये बोला क्या है कि हम ये assume करें, कि इसको हमने sale किया है, seven lakh रुपीस में, तो अगर हमने इसे seven lakh रुपीस में sale किया है, तो ऐसी situation में क्या होने वाला है, कि हमें बताना है, after the using for the same, इसमें भी part A और B हैं, ताकि हमें दोनों चीजों से clear हो पाए, केस नंबर two देखते हैं, केस नंबर two, selling price seven lakh, part A, sold after using for other business purpose, हमने scientific research वाली asset को, पहले business के लिए use किया, उसके बाद में बेचा, तो ऐसी situation में, opening WDV हमने लिखा होगा, four lakh eighty thousand, plus इसमें हमने add कर दिया होगा, जो भी asset use करी है, cost of acquisition of, asset to addition, during the year, उसकी value निल आ जाएगी, less करेंगे, selling price of assets, sold during the year, अब seven lakh में sell किया है, है ना, तो seven lakh, लेकिन negative WDV तो हो नहीं सकती, तो up to maximum, four lakh eighty thousand, तो closing WDV क्या जाएगा, nil, depreciation क्या जाएगा, निल, और short term capital gain आएगा, under section 50, तो यहाँ पर लिखते हैं, full value of consideration of assets sold, seven lakh, minus opening WDV, four lakh eighty thousand, minus additions, उसका amount निल लिया था हमने, तो short term capital gain आ जाएगा, two lakh twenty thousand, two lakh twenty thousand, short term capital gain आ जाएगा, depreciation निल आएगा, यह है case number two A में, और बात करें, to be case, without using for any other purpose, हमने selling price seven lakh में, इस asset को sell out कर दिया है, selling price is seven lakh, तो up to cost, which was allowed as a deduction under section 35, rupees five lakh, business income मानी जाएगी, आवर कोस्ट, आवर कोस्ट, हम इसको, क्या लेंगे, capital gain, तो तू लेक रुपीज का, capital gain हो जाएगा, तो ये हमने, चार possible cases हो सकते थे, कि selling price हमारा, cost से कम हो, cost से जादा हो, और हम business के लिए, यूज करें या ना करें, उन चारो cases को, हमने एक example में cover किया, तो इस example में, सारे case आगए, इससे ज़्यादा कुछ होगा नहीं, आपके में, अगर कोई asset, हमने scientific research के लिए, यूज करने के बाद बेची है, तो उसको पूरा समनने के लिए, example number 21 का,